राहें कितनी भी कठिन हो तुम अपनी हिम्मत बनाए रखना, हार जाओ चाहे हजार दफा, लेकिन उम्मीदों के दिए जलाए रखना। नमस्कार, मैं हूं आदित्य मिश्रा और आप देख रहे हैं Daily Insider. Diwali का त्योहार आने वाला है, चारों तरफ प्रकाश पर्व मनाया जाएगा। प्रकाश का यह उत्सव अंधकार को दूर भगाता है, बाहर का भी अंधकार और अंदर का भी अंधकार। इस पूरे त्योहार के दौर में जहां हम अपने परिवार के साथ रहते हैं, वहीं कुछ ऐसे लोग भी हैं जिनको यह मौका नसीब नहीं होता, या कहें कि उनके लिए एक बड़ा अवसर होता है। हमारे परिवार में गिने चुने सदस्य होते हैं, लेकिन इनके लिए पूरा समाज ही इनका परिवार होता है। हम बात कर रहे हैं उन पुलिसकर्मियों की जो सुरक्षा व्यवस्था हमें प्रदान करते हैं। हम बात कर रहे हैं उन सफाई कर्मचारियों की जो हमारे आसपास सफाई बनाकर रखते हैं, गंदगी से हमको बचा कर रखते हैं। हम बात कर रहे हैं उन ड्राइवर्स की जो अपनी जिम्मेदारी सड़कों पर पूरी मेहनत के साथ, पूरी लगन के साथ निभाते हैं। स्वास्थ्यकर्मी, सफाई कर्मी, ड्राइवर, डॉक्टर, ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो इस त्योहार के भी दौर में समाज को अपना परिवार मानकर उन्हीं के साथ Diwali मनाते हैं। लेकिन क्या समाज उन्हें इसका रिटर्न गिफ्ट देता है? शायद उस हद तक नहीं देता। हमें क्या लगता है यह इनकी जिम्मेदारी है, हमें लगता है यह इनका काम है, लेकिन शायद उनकी जिम्मेदारी और उनके काम के बीच एक हमारा भी कर्तव्य बनता है। हमारा कर्तव्य क्या बनता है कि हम अपने असली सुपर हीरोज को धन्यवाद दें। Diwali में एक thank you जरूर बोले उन्हें, उनसे मिलें और उनको इस बात का एहसास करवाएं कि हमारे समाज में सुख, शांति और समृद्धि जो बनी हुई है उसमें एक बहुत बड़ा योगदान उनका भी है। इसी उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए Daily Insider ने एक पहल की। हमने उन सभी सुपर हीरोज से मुलाकात की और उनको thank you card दिया, उनको एहसास करवाया कि हमारे असली सुपर हीरोज वही हैं और बिना उनके योगदान के हमारी Diwali फीकी रह जाएगी। Daily Insider HumareAsliHeroes कैंपेन के तहत उन सभी अधिकारियों और कर्मचारियों को thank you बोल रहा है जो त्योहारों के समय भी अपने फर्ज को निभाते हैं। यह सुनिश्चित करते हैं कि आम जनता को त्योहार मनाने में किसी तरह की दिक्कत ना हो। जब हम अपने घरों में त्योहार मनाते हैं उस वक्त पुलिस के जवान सड़कों पर अपनी ड्यूटी देते रहते हैं, अपनों से दूर रहकर दूसरों की मदद के लिए सदैव तैयार रहते हैं। हम खुश रहें, अपनों के बीच में रहें, हम पर कोई आंच ना आए, इन सब की जिम्मेदारी पुलिसकर्मियों की होती है। पुलिस डिपार्टमेंट के अधिकारियों को एक thank you तो बनता है।
इसीलिए Daily Insider की टीम ने joint commissioner of police law and order Piyush Mordia को HumareAsliHeroes कैंपेन के तहत thank you कहा और उनके डिपार्टमेंट के कार्यों को सराहा। वहीं JCP law and order Piyush Mordia ने Daily Insider के माध्यम से समस्त लखनऊ वासियों को लखनऊ कमिश्नरेट की तरफ से दीपावली की शुभकामनाएं दी।
मैं लखनऊ कमिश्नरेट की तरफ से सभी लखनऊ के वासियों को Diwali की शुभकामनाएँ देना चाहता हूँ। आशा करता हूँ कि आप सभी Diwali बड़े अच्छे से मनाएंगे। ये भी अपील करता हूँ कि जो है ग्रीन क्रैकर्स का इस्तेमाल करें, जो कम आवाज़ करते हों, अनावश्यक लोग जिनसे परेशान ना हो और जिनसे प्रदूषण फैलता ना हो। और मैं पुनः आप सभी को, आपके परिवारों को इस चैनल के माध्यम से Diwali की शुभकामनाएं देता हूँ।
2021 की दीपावली का त्योहार कई अर्थों में महत्वपूर्ण है। यह वो दौर था जब हमने कोरोना जैसी महामारी को झेला। कई सारे लोग अस्पताल का चक्कर लगाकर परेशान हो गए थे, जिन्हें अस्पताल का चक्कर नहीं भी लगाना पड़ा वह भी अपने घर में बैठे थे और डरे सहमे हुए थे। उन्हें भी लग रहा था कहीं ऐसा ना हो हमारा स्वास्थ्य गड़बड़ हो जाए, हमारे किसी अपने की तबीयत खराब हो जाए और उसकी रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव आ जाए। इस दौर में भी कुछ लोग ऐसे थे जिन्होंने अपने कर्तव्यों का निर्वहन काफी जिम्मेदारी के साथ किया। वह डरे नहीं, डटे रहे और इसी का परिणाम है कि 2021 की दीपावली को हम हंसी खुशी, सुरक्षा और पूरी जिम्मेदारी के साथ निभाने के लिए तैयार हैं। दीपावली का यह पर्व जो हम मना रहे हैं अपने घर में, बेहतर स्वास्थ्य के साथ, चेहरे पर मुस्कान के साथ और घर में मिठाई और दीपक के साथ, उसमें उन स्वास्थ्य कर्मचारियों का बहुत बड़ा योगदान है। इसीलिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सभी स्वास्थ्य कर्मचारियों को, डॉक्टर्स को, पैरामेडिकल स्टाफ को Corona Warriors कहकर संबोधित किया था। एक thank you तो उन Corona Warriors को भी बनता है। उन्होंने हमारे स्वास्थ्य के लिए उस भयंकर महामारी से भी पीछे हटने का नहीं सोचा। वह डटे रहे, पीपीई किट पहनकर भी डटे रहे, मास्क लगाकर भी डटे रहे। यह दौर गंभीर दौर था, लेकिन इस गंभीर दौर में भी उन्होंने अपनी जिम्मेदारी को निभाई और अब उसी जिम्मेदारी के तहत यह हमारा भी एक कर्तव्य बनता है कि हम उनके पास जाएं और उनको thank you जरूर कहें, क्योंकि वो भी हमारे असली सुपर हीरोज हैं। स्वास्थ्य विभाग के इन्हीं कर्मचारियों को HumareAsliHeroes के तहत thank you बोलने के लिए Daily Insider की टीम मुख्य चिकित्सा अधिकारी कार्यालय पहुंची और लखनऊ के सीएमओ को thank you कहा। लखनऊ के मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर मनोज अग्रवाल ने सभी लखनऊ वासियों को Daily Insider के माध्यम से दीपावली की शुभकामनाएं दी और अपील की कि इस त्योहार को सुरक्षित तरीके से मनाएं।
दीपावली के इस शुभ अवसर पर मैं सारे सहयोगियों, साथियों और Corona Warriors को प्रणाम करता हूँ और उन्हें Diwali की बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूँ। धन्यवाद।
HumareAsliHeroes के तहत Daily Insider की team doctor Shyama Prasad Mukherjee civil hospital और वीरांगना झलकारी बाई वुमेन और चाइल्ड हॉस्पिटल भी पहुंची। सिविल हॉस्पिटल के मुख्य चिकित्सा अधीक्षक डॉक्टर एस के नंदा और झलकारी बाई की मुख्य चिकित्सा अधीक्षिका डॉक्टर रंजना खरे को thank you बोलकर टीम ने उनके कार्यों और कर्तव्यों की सराहना की।
मैं Daily Insider को बहुत बहुत शुभ दीपावली के लिए शुभकामनाएँ देती हूँ और उनको बहुत बहुत धन्यवाद कि उन्होंने हम लोग हमारे अस्पताल को रिकॉग्नाइज़ किया है और उनकी हमेशा ये कोशिश रहती है कि हम हमारे कार्य को उसकी तारीफ़ करें और जिससे हमारा उत्साह वर्धन होता है और उन्हें मैं Daily Insider को बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ।
हमारे सिविल परिवार की तरफ से सभी लोगों को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएँ और बधाई।
बता दें कि कोरोना काल के दौरान लखनऊ के इन दोनों अस्पतालों में मरीजों का इलाज हुआ और सभी ठीक होकर अपने घर पहुंचे। सुपर हीरोज सिर्फ किस्से कहानियों में नहीं होते, सुपर हीरोज हमारे आसपास भी होते हैं। जरूरत होती है सिर्फ उन्हें पहचानने की, और यही पहचानने की एक पहल की है Daily Insider ने। Daily Insider अपने आसपास के उन सभी लोगों के पास जा रहा है और उनके कार्यों की सराहना कर रहा है। समाज को बेहतर बनाने में, समाज को सुरक्षित बनाने में और आपकी Diwali को और ज्यादा प्रकाशित करने में इन सभी हीरोज का बहुत बड़ा योगदान है। इसीलिए आपसे भी अपील है कि आप अपने आसपास जो भी ऐसे हीरोज हैं उनको एक thank you जरूर कहें, उनको इस बात का जरूर एहसास दिलाएं कि वो Diwali में अपने घर अगर नहीं जाते हैं, Diwali में किन्हीं कारणों उन्हें छुट्टी नहीं मिली है, वो अपने घर जाकर परिवार के साथ त्यौहार नहीं मना पा रहे हैं, तो उनका परिवार अभी भी उनके साथ है। जो समाज के लोग हैं, जो आप हैं और जो हम हैं, उनके परिवार हैं। ये हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम उनके भी चेहरे पर मुस्कान लेकर आएं, उनको भी thank you जरूर कहें।